Hi friends, welcome to my channel. तो आज की हमारी रेसिपी है Moong dal barfi. मूंग दाल का हलवा तो आपने बहुत बार खाया होगा और अक्सर खाते भी होंगे आप लोग, लेकिन Moong dal barfi बनाने का ये तरीका आपने आज से पहले कभी नहीं देखा होगा। बिल्कुल आसान तरीका है ये। इसमें ना हमने कोई मावा यूज़ किया है, ना खोया यूज़ किया है, ना कोई मिल्क पाउडर यूज़ किया है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक कटोरी दाल ली है, थोड़ा दूध लिया है, आधी कटोरी चीनी ली है, घी लिया है, देसी घी है ये, और थोड़ा पिस्ता ही है। तो चलिए इस सामग्री के साथ आज की रेसिपी हम शुरू करते हैं।
बस इतना हो।
दाल को हमने आधा घंटा भिगो लिया था और इसको पानी निकाल के इसका कपड़े से अच्छे से पोंछ लिया है और अब हम इसको भूनेंगे। यहाँ एक हमने कढ़ाई है, उस कढ़ाई में हम दाल को डालेंगे। कढ़ाई में हमने कोई घी नहीं डाला है, इसको हम सूखा ही भूनेंगे ताकि इसकी नमी निकल जाए। इससे होगा ये कि हमें जब हम बर्फ़ी बनाएंगे तो हमारा घी काफ़ी कम लगेगा। हम इसको अभी तक भूनते रहेंगे थोड़ी देर तक, जब तक ये गोल्डन नहीं हो जाता और इसकी नमी भी निकल जाएगी तब तक। गैस हमने मीडियम ही रखनी है। दाल को हमने अच्छे से भूनना है ताकि इसमें कोई नमी ना रह जाए। ये देखिए हमारी दाल का कलर जो है अब चेंज हो गया है। अभी हम इसको थोड़ा और गोल्डन करेंगे। इसका फ़ायदा ये होगा कि हम इस दाल को स्टोर करके रख सकते हैं, ताकि हमने कभी बर्फ़ी बनानी है या कभी हलवा बनाना है तो हम इसको आसानी से यूज़ कर सकें, हमारा टाइम बचे। दाल हमारी हो गई है गोल्डन, गैस कर दी है हमने बंद और अब हम इसको ठंडा होने का वेट करेंगे। दाल हमारी अब ठंडी हो गई है और अब हम इसको और अब हम इसको मिक्सिंग जार में डाल के पीसेंगे। दाल को हमने जार में डाल दिया है और इसका अच्छे से फाइन बारीक पाउडर तैयार करेंगे। बिल्कुल दाल में चंक्स नहीं होने चाहिए, वो बिल्कुल पाउडर फॉर्म में होनी चाहिए। दाल को हम पीस रहे हैं। दाल हमारी देखिए अच्छे से पिस गई है। तो ये अब हम मिठाई बनानी शुरू करते हैं। इसके लिए हमने कढ़ाई में घी डाला है। घी हमने अभी थोड़ा डालना है, एकदम से नहीं डालना है ज़्यादा। उसके बाद हमने इसमें दाल डालनी है जो हमने अभी पीसी है। सारी दाल डाल देंगे इसमें। इसे अब हम घी में भूनेंगे। गैस हमने मीडियम स्लो रखनी है और दाल को हम अच्छे से घी में भूनेंगे और इसके चंक्स नहीं बनने देंगे। घी हमने इसलिए कम डाला है ताकि एकदम से सारा घी डालने पे इसके लम्स ना पड़ जाएं। अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे और भूनेंगे। अब इसकी अच्छे से हम भुनाई करेंगे। इसकी भुनाई होगी अच्छे से। अब हम इसको आराम आराम से भूनते रहेंगे।
गैस हमने लो मीडियम रखनी है, बहुत तेज़ नहीं रखनी है। हमें अपना घी अब थोड़ा कम लग रहा है तो हम इसमें थोड़ा सा घी और ऐड करेंगे। घी हमने डाल दिया थोड़ा सा और, और इसको अच्छे से और भूनेंगे। एक साथ बहुत सारा घी नहीं डालना है वरना इसमें यम्स पड़ जाएंगे। खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है इसकी। अब हम इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे, तीन चार चम्मच। आप चाहें तो आप यहाँ पे खोया यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो यहाँ पे कंडेंस मिल्क यूज़ कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। थोड़ा सा दूध हम और ऐड करेंगे और इसको थोड़ा सा और भूनेंगे मिक्स करके दूध में। दूध यूज़ करने से बर्फ़ी बनती बहुत अच्छी है। अगर आप चाहें तो इसमें आप क्रीम भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी बर्फ़ी बहुत अच्छी बनेगी। अब हम इसकी चाशनी बना लेते हैं। यहाँ पे हमने आधी कटोरी चीनी ली है और आधा कटोरी पानी लिया है और इसको मिक्स करेंगे। गैस को हम कर देंगे ऑन। चाशनी हमने बहुत ज़्यादा तार वही नहीं बनानी है, बस ये थोड़ी घुल जाए और उबा उबल जाए दो तीन मिनट। चीनी हमारी घुलने लग जाएगी पानी में। चीनी हमारी पानी में घुलने लगी है। गैस को हमने रखा हुआ मीडियम पे। इसमें अब हमने एक इलायची के दाने डाले हैं और इसको मिक्स करेंगे। चाशनी हमारी उबलने लग गई है, यानी कि ये बन गई है। अब हम इसको कर देंगे बंद। गैस हमने कर दी है बंद। इस बर्फ़ी में हम अब इसको चाशनी को डालेंगे। चाशनी को हमें थोड़ा थोड़ा डालना है ताकि लम्स ना पड़ जाएं। अच्छे से मिक्स करके इसको अच्छे से भूनेंगे। पूरी चाशनी डाल दी अब हमने। बिना ज़्यादा मेहनत के बर्फ़ी या हलवा बनाना चाहते हैं मूंग दाल का, तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। ये तरीका बहुत ही आसान है, इसमें ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है। दाल हमने पहले ही स्टोर करके रख ली है। आप जैसे मैंने आपको बताया था, आप दाल को पहले से ही स्टोर करके रख सकते हैं, तो उस दाल को आप बना यूज़ करके कभी भी बना सकते हैं।
बर्फ़ी ने घी छोड़ना शुरू कर दिया ये देखिए साइडों में घी लगना शुरू हो गया है, यानी कि इसने घी छोड़ना शुरू कर दिया है। अब ये ऑलमोस्ट बंद हो गई, गैस कर दिया हमने बंद। ये देखिए बिल्कुल इकट्ठी होनी शुरू हो गई है, यानी कि ये बन चुकी है। ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है देखने में ही, वाह। अब ये बन चुकी है। अब अब हम एक प्लेट में थोड़ा सा देसी घी लगाएंगे ताकि ये बर्फ़ी चिपके ना और अच्छे से जमे। अब हम इस बर्फ़ी को इसमें डालेंगे। अब हम इसे बर्फ़ी की तरह सेट कर देंगे आधे एक घंटे के लिए, ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। अब हम इसके ऊपर पिस्ता लगाएंगे। आप पिस्ता, बादाम, सोगी, किशमिश, यानी कि आपको जो अच्छा लगता है वो लगा सकते हैं। बर्फ़ी तो बहुत अच्छी बनेगी तब भी। यहाँ पे मैं पिस्ता अच्छे से डाल रही हूँ और इसको सेट कर दूँगी ताकि पिस्ता इसमें से इसमें अच्छे से लग जाए। अब हम इसको आधा एक घंटा सेट होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हमारी बर्फ़ी बिल्कुल तैयार हो जाएगी। एक घंटा हो गया है, अब अपनी बर्फ़ी देख लेते हैं। वाह, कितनी बढ़िया लग रही है देखने में। अब हम इसको कट कर लेते हैं। आपको जैसी शेप में अच्छी लगती है आप उस शेप में कट कर सकते हैं। बढ़िया लग रही ना बर्फ़ी देखने में, कितनी आसान तरीके से बनी है ये। ये देखिए कितनी आसानी से टूट गई है ये, यानी कि कितनी सॉफ्ट है। ये रही हमारी झटपट बनने वाली मूंग की दाल की बर्फ़ी, बिल्कुल तैयार है। देख के लग नहीं रहा ना कि घर में बनाई है, बिल्कुल बाज़ार जैसी बनी है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो आप भी अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और सबको ज़रूर खिलाएं। वैसे भी अब दिवाली आ गई है तो आप इसी रेसिपी को अपने घर में ट्राई करके ज़रूर बनाएं। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब करें। हम आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं। Bye, take.